कृतध्यता की शक्ति ब्रहमांड की सबसे शक्तिशाली शक्तियों में से एक है इसमें हमारे जीवन को बदलने, हमारे संबंधों को सुधारने और हमारे कल्यान को बढ़ाने की क्षमता है जब हम कृतग्यता का अभ्यास करते हैं, तो हमारा ध्यान उस चीज से हट जाता है, जो हमारे पास नहीं है, जो हमारे पास है हम जीवन में सरल चीजों की सराहना करना शुरू करते हैं, और जो हमारे पास है, उससे अधिक संतुष्ट हो जाते हैं इस लेख में हम क्रितग्यता की शक्ती और यह कैसे आपके जीवन को बदल सकते हैं के बारे में जानेंगे क्रितग्यता क्या है? क्रितग्यता हमारे जीवन में हमारे पास मौजूद चीजों के लिए धन्यवाद और प्रशनसा व्यक्त करने का कार्य है इसमें हमारे जीवन में अच्छी चीजों को स्विकार करना शामिल है चाहे वे कितनी भी छोटी क्यों न हो कृतग्यता एक सकारात्मत भावना है जो हमें अपने जीवन से अधिक खुश, अधिक संकुष्ट और अधिक संकुष्ट महसूस करने में मदद कर सकती है आभार कई तरीकों से व्यक्त किया जा सकता है जैसे धन्यवाद कहना, धन्यवाद नोट लिखना या बस उन चीजों के बारे में सोचना जिन के लिए हम आभारी है जितना अधिक हम आभार व्यक्त करते हैं उतना ही अधिक हम अपने मन को हमारे जीवन के सकारात्मक पहलूओं पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रशिक्षित करते हैं। कृतग्यता के लाग शोध से पता चला है कि कृतग्यता का अभ्यास करने से हमारे मानसित और शारिरिक कल्यान के लिए कई लाभ हो सकते हैं यहां कुछ तरीके दिये गए हैं जिनसे कृतग्यता हमें लाभ पहुचा सकती है एक प्रसंता बढ़ाता है खुशी और जीवन की संतुष्टी को बढ़ाने के लिए आभार दिखाया गया है जब हम उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जिनके लिए हम आभारी हैं तो हमारे नकारात्मक विचारों और भावनाओ पर ध्यान केंद्रित करने की संभावना कम होती है इससे जीवन पर अधिक सकारात्मक द्रिष्टिकोन और खुशी में व्रिध्धी हो सकती है दो द्रिष्टों में सुधार लाता है आभार व्यक्त करने से दूसरों के साथ हमारे संबंध बहतर हो सकते हैं जब हम अपने जीवन में लोगों के लिए प्रशंसा और धन्यवाद दिखाते हैं तो हम उनके साथ अपने संबंध मजबूत करते हैं इससे अधिक पूर्ण और संतोष जनक संबंध बन सकते हैं तीन तनाव कम करता है आभार तनाव और चिंता को कम करने के लिए दिखाया गया है जब हम उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जिनके लिए हम आभारी हैं तो हम उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करने की संभावना कम रखते हैं जो हमें तनाव दे रही हैं यहां हमें अधिक आराम और आराम महसूस करने में मदद कर सकता है चार लचीलापन बढ़ाता है कृतग्यता विपत्ती के प्रती हमारे लचीलेपन को बढ़ा सकती है जब हम उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करते हैं जिनके लिए हम आभारी हैं तो हम चुनोतियों और असफलताओं का बहतर ढंग से सामना करने में सक्षम होते हैं यहां हमें कठिन परिस्थितियों से उबरने और विपरीत परिस्थितियों का सामना करने में सकारात्मत बने रहने में मदद कर सकता है पांच शारेरिक स्वास्थ्य में सुधार करता है शारेरिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए आभार दिखाया गया है जो लोग कृतग्यता का अभ्यास करते हैं उनमें मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली, निम्नरक्ठचाप और बहतर नीम की गुनवत्ता पाई गई है इससे बहतर समगरी है